पुरिया जम्ट दोस्तों । इस मंदीङ में पहुचने के लिए आपको इन घने जंगलों से होते हुए और नदी नालम कि इस मंदीङ में पहुचने जाते हFG जैसे कि आप इस वीडियो में देख रहे हैं, कितना कठिन डगर है, पर जिन लोगों के होसले बुलन्द होते हैं, वो इस मंदेब तक पहुँच ही जाते हैं। इन जंगल से होते हुए आप धोलिया महादेब तक पहुँच सकते हैं। यह मंदेर हिमाचल परदेश के धरमशाला में स्थित चड़ी गाउं में हैं। और यहाँ पर एक वार दर्शन करने से इंसान की हर मुराद पूरी होती है। दोस्तो यह वो मंदेर है जो स्वें भू प्रकट है। और यह इस मंदेर का नाम है धोलिया महादेब। धोलिया महादेब जो है वो हिमाचल परदेश के जैसे मैंने आपको पहले ही बताया। धरमशाला स्थित चड़ी गाउं में है। और इस मंदिर को धोलिया महादेब की नाम से जाना जाता है। यहाँ पर आप देख रहे हैं कि हर जगह पर शिप जी का ही बास है। यहाँ की दर्शन एकवार कर लिये तो इंसान की हर मनोकामना पूर्ण होती है। देखिए यह स्वय भू प्रकट मंदिर है और यहाँ पर शिप जी और पार्वती की फोटो देखी जा सकती है। यह किसी ने रखी नहीं हुई है यह खुद प्रकट हुई है। आप यहाँ पर देख रहे हैं कि यह कितना अच्छा दृश्य है इस मंदिर का। इस मंदिर में दर्शन करने से भक्तों की हर मनो कामना पूर्ण होती है तो आप ही इस मंदिर में एक बार दर्शन करने जरूर आईएगा देखिए कितना अच्छा मंदिर है इसमें भूम काकट मंदिर है इस मंदिर में जिसने एक बार दर्शन कर लिए उसकी हर मनों कामना पूरण हो ही गई कहते हैं यहाँ पर एक ऐसी गुफा है जिससे होते हुए आप यहाँ पर मनी में हेश जा सकते हैं कहते हैं यहाँ पर भगवान शिप यहाँ से होते हुए मनी में हेश के लिए जाया करते थे